आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे मशरुम का pickle कैसे बना सकते हैं, मशरुम का अचार या कश्मीरी में आचार। ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनता है, एवरीबॉडी लव्स pickle और मशरुम का pickle बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। ये बहुत डिफरेंट रेसिपी है, इसमें मैं आपको काफ़ी टिप्स दूंगी, तो आप ये ज़रूर एंड तक देखिएगा, वीडियो ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए आपको इतना पसंद आएगा ये। तो देखिए हमने mushrooms लिए हैं, ये बटन mushrooms है, लेकिन ये फ्रेश वाले बटन mushrooms है, कैन नहीं। तो हम इनको क्लीन करेंगे, इनको हम दो बार क्लीन करेंगे। पहली बार हम इनको वॉश करेंगे इस तरीके से। ये ठंडे पानी से आपको वॉश करने हैं, गर्म पानी से नहीं कीजिएगा। इनको जो ऊपर ये मिट्टी वगैरह होती है, ब्लैक स्पॉट्स, वो सारे आपको क्लीन करने हैं अच्छे से प्रॉपरली। तो फर्स्ट वॉश में आप वो कर देंगे क्लीन ठंडे पानी से, और फिर हम इनको जो ये टिप्स हैं ब्लैक वो काट देंगे, रूट्स वगैरह, तो वो भी आपको काट लेने हैं। उसके बाद सेकंड वॉश करना है। तो ये देखिए मैंने फर्स्ट टाइम ये वॉश कर लिए, अब इनको मैं ये काट दूँगी और ये आपको बिल्कुल बटन मशरुम जैसे आप कैंड वाले लाते हैं वैसे हो जाएंगे। ये देखिए, लेकिन ये फ्रेश वाले हैं और वो कैंड होते हैं, डिफरेंस सिर्फ इतनी है। तो अब हम इनको सेकंड वॉश करने के बाद प्रॉपरली क्लीन कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने हर एक रूट काट दिया है और आपके बटन mushrooms अब कुकिंग के लिए तैयार हैं। तो सेम वे में आप इनको प्रॉपरली क्लीन कर देंगे, मिट्टी वगैरह भी रिमूव कर देंगे। अब लेंगे आप पानी, गर्म पानी एक पैन में, उसमें डाल देंगे 2 छोटी चम्मच विनेगर या कश्मीरी में सिरका। इसमें ज़रूरी हमें mushrooms को ब्लांच करना है। ब्लांचिंग से इनका कलर चेंज नहीं होगा, वरना जब इनको रखेंगे हम ओवरनाइट या pickle बनाने के लिए तो इनका कलर जो है बहुत डार्क हो जाता है, ब्लैक हो जाएंगे। लेकिन जब आप इनको सिरके वाले पानी में या विनेगर वाले पानी में ब्लांच करेंगे तब इनको कलर चेंज नहीं होगा। तो मेक श्योर आप इनको 5 मिनट तक ब्लांच करें। उसके बाद हम इनको निकालेंगे और डायरेक्टली ठंडे पानी में डाल देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक बोल में रख दिया है ठंडा पानी। ठंडे पानी में हम इसलिए डायरेक्टली डाल रहे हैं ताकि कुकिंग प्रोसेस फर्दर स्टॉप हो जाए, ये कुक ना हो जाए फर्दर। तो ब्लांच करने के बाद विनेगर वाले वाटर में आप इसको डायरेक्टली डाल देंगे इस तरीके से ठंडे पानी में, वो 5 मिनट ऐसे ही रख देंगे। उसके बाद अगर आपके पास मशरुम जो है वो छोटे हैं काफ़ी, तो आप उनको चॉप नहीं करेंगे 2 हाफ्स में, वरना अगर आपके पास mushrooms इस तरीके से हैं मिडिल साइज़ के तो चॉप कीजिएगा। यहाँ पे देखिए काफ़ी छोटा है, इसको मैं नहीं करूँगी 2 हिस्से। जो बड़े हैं उनको कर लेंगे 2 हिस्से। और अगर आपके पास मशरुम जो है वो बहुत बड़े हैं तो आप उनको 4 हिस्से भी कर सकते हैं, 4 हाफ्स भी। तो यहाँ पे मैं 2 हाफ्स कर रही हूँ जो बड़े हैं, और छोटे वाले ऐसे रख रही हूँ। तो यहाँ पे अब लेंगे आप एक छानी या सीव और नीचे रख देंगे बोल। फिर डाल देंगे आप mushrooms के ऊपर नमक, नमक तकरीबन 1 छोटी चम्मच तक। तो नमक डालने के बाद अच्छे से आप इसको मिक्स करेंगे और हमें ये ओवरनाइट रखना है। नमक से क्या होगा कि जो इनमें सारा पानी है वो निकल जाएगा बोल में नीचे, और अगले दिन हम इनको यूज़ करेंगे अचार बनाने के लिए। पानी निकालना ज़रूरी है वरना अचार ख़राब हो जाएगा। आप ट्रेडिशनल वे में भी इनको सुखा सकते हैं, लेकिन उनमें काफ़ी टाइम लगेगा। तो ओवरनाइट इसको नमक से देखिए कितना ज़्यादा पानी निकल चुका है। ये ज़रूरी आपको एक रात पहले करना है ये प्रोसेस ओवरनाइट, तब जाके इनमें जो एक्सेस वाटर है वो निकल जाएगा नमक फेंकने से।
यहाँ पे देखिए इनको पानी निकल चुका है, बट हाँ थोड़ा सा सरफेस पे इनको पानी लगा रहेगा, उसके लिए हम इनको रखेंगे इस तरीके से टिश्यू पेपर पे। अगर आपके पास किचन की टॉवल है कोई, आप उस पर भी इनको सुखा सकते हैं फ़ैन के नीचे कुछ देर, जब तक जो इनके ऊपर सरफेस पे लगा होता है पानी वो भी अब सूख जाएगा। अदरवाइज़ अंदर का जो इनका पानी है वो कम्प्लीटली निकल चुका है ओवरनाइट नमक में इनको मैरिनेट करने से। तो ये देखिए हम इनको फैला के रख रहे हैं टिश्यू पेपर पे, ताकि इनका एक्सेस जो ऊपर सरफेस पे वाटर है वो एब्जॉर्ब हो जाए और ये ड्राई हो जाए, क्योंकि जैसा कि आप सब जानते हैं अगर अचार में ज़रा सा भी मॉइस्चर गया तो वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, उसमें थोड़ा सा भी आपको पानी नहीं जाना चाहिए। तो हम इनको कवर करके रखेंगे टिश्यूज़ से, और अगर आपके पास घर में टावल है कोई भी, उनसे भी आप इनको अच्छे से कवर करके रख सकते हैं, तब ताकि इनका जो वाटर है एक्स्ट्रा भी ऊपर वो भी ख़त्म हो जाए, या तो फ़ैन के नीचे भी सुखा सकते हैं आप। तो ये करने से इनमें जो एक्सेस वाटर ऊपर पे सरफेस पे वो भी अच्छे से रिमूव हो जाएगा और आपके pickle ख़राब नहीं होंगे। इस तरीके से करने से आप इसको प्रिजर्व करके रख सकते हैं 2 से 3 महीने तक आराम से, क्योंकि मॉइस्चर नहीं होगा तो अचार प्रिजर्व रहेगा। बॉटल में मॉइस्चर होगा या इसमें कंटेंट्स में तो अचार ख़राब होगा। बाकी इंग्रेडिएंट्स है रेड चिली पाउडर, वज़ल मरचवांगन, सॉल्ट, नून, टर्मरिक पाउडर, लेदर, विनेगर या कश्मीरी में सिरका। फिर हमने लिया है कोरिएंडर सीड्स या कश्मीरी में दानवल बेल। फिर लिए हमने मस्टर्ड सीड्स या आसुर, कश्मीरी में कैरम सीड्स, जावेन बोलते हैं इसको, फेनल सीड्स बदान, 4 चॉप्ड गार्लिक रोहन, फिर चॉप्ड जिंजर अदरक, इसको चॉप किया है फाइनली देखिए। फिर हमने यूज़ किया है यहाँ पे ग्रीन कार्डमम नेचर, क्लोव्स रोंग, फिर ये कालोंजी या ब्लैक सीड्स या नाइजिला सीड्स, अगर नहीं होगा तो आप स्किप कर सकते हैं। फेनुग्रीक सीड्स या मेथ ब्योल, ये भी आप स्किप कर सकते हैं अगर नहीं होगा, बट फ्लेवर अच्छे देंगे ये सारे स्पाइसेस। फिर हमने लिया आमचूर का पाउडर, आप स्किप कर सकते हैं अगर नहीं होगा, बट बहुत अच्छे फ्लेवर देते हैं ये सारे स्पाइसेस। फिर मस्टर्ड ऑयल हमने लिया है कशुर तेल, ये तो हर अचार की जान है, इसके बगैर, मस्टर्ड ऑयल के बगैर आपके अचार में फ्लेवर नहीं आएगा। फिर हमने लिया है सबसे पहले कोरिएंडर सीड्स 2 चम्मच, 2 छोटी चम्मच। ये हमें ड्राई रोस्ट करने हैं, तो यहाँ पे आप जो बर्नर है उसकी फ्लेम रखिएगा मीडियम या लो। फिर लेंगे मस्टर्ड सीड्स या आसुर बोलते हैं इसको कश्मीरी में, 1 छोटी चम्मच। तो ये आपको बर्नर की फ्लेम रखनी है मीडियम या लो और इसको रोस्ट करना है। फिर कैरम सीड्स या अजवाइन या जावेन 1 छोटी चम्मच। साथ में हम लेंगे कालोंजी या नाइजिला सीड्स आधी छोटी चम्मच। फिर लेंगे हम फेनुग्रीक सीड्स या मेथब्योल आधी छोटी चम्मच।
तो ये देखिए इनको हम रोस्ट करेंगे। आपको एक तो पॉपिंग साउंड आ जाएगा इसमें और उसमें स्मेल आने लगेगी आपको स्पाइसेस की, तो आपको समझ में आ जाएगा कलर चेंज से भी कि ये रोस्ट हो चुके हैं। इनको आप मीडियम टू लो पे करेंगे रोस्ट। फिर इसको निकालेंगे और हम इनको कोर्सली ग्राइंड करेंगे। कोर्सली मतलब हल्का सा, पूरा आपको इनको फाइन पाउडर नहीं बनाना है। ये देखिए, या तो मिक्सर ग्राइंडर में कर सकते हैं या तो आप नॉर्मली कर सकते हैं मॉर्टल एंड पेसल में नियम, उसमें भी आप इसको कर सकते हैं कोर्सली ग्राइंड। बस हल्का सा तोड़ना है इन स्पाइसेस को हमें। तो चलिए ये भी हो गया है। इसके बाद अब हम लेंगे मस्टर्ड ऑयल या कशुर तेल, 200 ml तक हम लेंगे। ये हम लेंगे एक पैन में और जब ये गर्म हो जाएगा और इसकी स्मोक निकल जाएगी तो तब हम इसमें डाल देंगे mushroom. Mushroom हम इसलिए डालेंगे इसमें क्योंकि we have to make sure कि mushroom में कुछ भी मॉइस्चर ना हो, इसलिए हम इनको हल्का सा सौते करेंगे इस पर ताकि इनमें बिल्कुल भी मॉइस्चर कंटेंट ना रहे। गार्लिक का pickle देखा होगा, रोहना अचार, उसमें भी हमने आपको दिखाया है कि उसमें ऑयल में इनको फ्राई करना होता है ताकि मॉइस्चर बिल्कुल भी ना रहे। तो हम यहाँ पे बर्नर की फ्लेम रखेंगे अगेन मीडियम या हाई, लो नहीं रखिएगा, मीडियम या हाई। और इसको अच्छे से हम करेंगे 1 से 2 मिनट तक फ्राई। देखिए mushrooms को, ताकि इनमें कुछ भी मॉइस्चर ना रहे और ये प्रॉपरली अचार के लिए रेडी हो जाए। तो यहाँ पे हमने इनको फ्राई किया है और अब हम इनको निकाल के रख देंगे जब हम इनको फ्राई करेंगे उसके बाद। और सेम ऑयल में फिर हम डाल देंगे, देखिए निकाल के रख दिया उस बोल में जिसमें आपको मिक्स करना है फिर अचार। बोल में भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। फिर हम सेम ऑयल में डाल देंगे जो हमारे पास चॉप किया हुआ अदरक था, जिंजर, और चॉप किया हुआ गार्लिक, रोहन। तो ये देखिए ये भी हम डाल देंगे क्योंकि इनमें मॉइस्चर कंटेंट तो होता है गार्लिक में भी और जिंजर में भी। तो इनको भी हम फ्राई करेंगे तकरीबन 2 से 4 मिनट तक ताकि इनमें भी मॉइस्चर ख़त्म हो जाए। और फिर हम इसी के ऊपर डाल देंगे लाल मिर्च ताकि कलर आ जाए। हम इसमें बिल्कुल भी कलर यूज़ नहीं कर रहे हैं, अदरवाइज जो आपको मार्केट में भी मिलता है उसमें भी फूड कलर ऐड होता है, घर में भी करते हैं कुछ लोग ऐड, लेकिन बिल्कुल भी फूड कलर ऐड नहीं कर रहे हैं, इसीलिए हम लाल मिर्च के ही कलर से इसको रेड बनाएंगे। हम गरम तेल पे डाल रहे हैं एक चम्मच, एक छोटी चम्मच, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, वज़ल मरचवांगन, और हल्का सा फ्राई कर रहे हैं हम इसको। और फिर उसके बाद आप तकरीबन आधे मिनट या 1 मिनट तक इसको मिर्ची को इस पर फ्राई करेंगे और फिर गैस बंद करके रख देंगे इसी में, मिर्ची को भी और जिंजर को भी और गार्लिक को भी। तो ये देखिए बर्नर मैंने बंद कर दिया है। अब जो मैंने बोल में रखे थे mushroom, उसमें मैं डाल दूँगी मसाले, आधी छोटी चम्मच हल्दी, नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे और बहुत कम टेस्ट करके क्योंकि mushrooms में ऑलरेडी ओवरनाइट नमक जा चुका है। फिर डाल देंगे हम इसमें आमचूर पाउडर, ये भी आप एक पिंच डाल देंगे या 1/3 ऑफ टी स्पून।
फिर डाल देंगे हम इसमें फेनल सीड्स या कश्मीर में बोलते हैं इसको बदियान या उर्दू में सौंफ, ये डाल देंगे हम 1 छोटी चम्मच। छोटी इलायची डाल देंगे आप 4, ग्रीन कार्डमम, क्लोव्स या कश्मीरी में रोंग 2 से 3। फिर लाल मिर्च 1 छोटी चम्मच यहाँ पे डाल देंगे हम, क्योंकि एक हमने ऑलरेडी तेल में डाल दी थी। अब जो हमने स्पाइसेस को किया था ग्राइंड वो हम डाल देंगे इसमें। ये याद रखिए आपको पाउडर नहीं बनाना है इन स्पाइसेस का, बस हल्का सा इनको तोड़ना है। फिर लेंगे हम 1 टीस्पून जो मेजर स्पून का होता है 5 ml का, उसके हम डाल देंगे 2 चम्मच 2 टीस्पून विनेगर या सिरका के इसमें। तो अच्छे से अब आप सारे स्पाइसेस को मिक्स कर देंगे mushrooms के साथ, कोट करेंगे mushrooms को सारे स्पाइसेस के साथ। आप इस टाइम पे टेस्ट कर सकते हैं mushrooms को, आपको अभी समझ में आ जाएगा कि how good they taste. In case आपको लगे कि नमक कम है तो फिर आप ऐड कर दीजिएगा, लेकिन पहले ही नमक ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि ये ओवरनाइट नमक में थे इसलिए इनको नमक बहुत गया होता है। तो ये देखिए अब हम डाल देंगे इसके ऊपर जो हमने रखे थे ऑयल में डाले हुए जिंजर और गार्लिक, रोहन अदरक, तो वो हम ऐड कर रहे हैं। और हम डाल देंगे इसमें तेल भी इनका हल्का सा, और बाद में डाल देंगे हम रिमेनिंग तेल भी। तो अब करेंगे हम अच्छे से मिक्स तेल को भी और सारे स्पाइसेस को mushrooms के साथ, और टेस्ट करेंगे आप कितना ज़्यादा अच्छा बना होगा ये। अच्छे से प्रॉपरली कोट करने के बाद मशरुम को यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड कलर कितना अच्छा आ रहा है, ये सारा मिर्ची का ही कलर है। तो अब हमें बॉटल चाहिए होगी इसको रखने के लिए। बॉटल बहुत ज़रूरी है आपकी, यहाँ पे आपको वगैरह नहीं चढ़ेगा अगर आपकी बॉटल पूरी क्लीन होगी, मॉइस्चर फ्री होगी, पानी का इसमें कतरा भी नहीं होगा और पूरी तरीके से साफ़ होगी, क्लीन होगी। तो अगर आप स्टेरलाइज़ कर सकते हैं बॉटल को, उसके बाद उसको पूरा सुखाएंगे तब जाके आप इसमें डाल दीजिएगा अचार। और फिर देखिए आप कितने टाइम को आपको अचार अच्छे से रहेगा, ना तो इसमें फंगस चढ़ेगा ऊपर और ना ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ जो ये मैंने अब मशरुम का अचार तैयार किया है इस ग्लास की बॉटल में। प्रेफरेबली ग्लास बॉटल रखिएगा क्योंकि अच्छे तरीके से रहेगा उसमें, वो प्लास्टिक की वजह से रिएक्ट करते हैं, तो प्लास्टिक से बेटर है आप ग्लास में ही इसको अचार को भर के रखें। तो पूरे तरीके से ऊपर तक अगर आपको कवर होगा that is well and good. अब हम डाल देंगे इसमें जो हमें एक्स्ट्रा स्पाइसेस हैं वो भी सारे। तो ये देखिए मैं इनको हल्का सा मिक्स करूँगी अब, और फिर मैं इसमें ऊपर डाल दूँगी तेल, जो मेरा रिमेनिंग तेल था पैन में जिसमें मिर्ची भी डाल के थी, क्योंकि pickles में हमेशा ऑयल जो होता है वो preservative का काम करता है, तो इसलिए जो हम इसमें मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रहे हैं वो इसको ऊपर फ्लोटिंग होना चाहिए, तब जाके वो एज अ preservative भी इसमें काम करेगा जब मशरुम इसमें हर तरफ से डिप हुए होंगे। तो ये देखिए जो मेरे पास पैन में अब बचा था तेल बाकी, वो मैं सारा इसमें ऐड कर दूँगी। इस तरीके से आपको इसको प्रेस करना है ताकि ये एब्सोल्युटली टाइट रहे अचार जो है आपका।
आप इसको 2-3 दिन बाद भी खोल सकते हैं ट्राई करने के लिए, खाने के लिए, या तो आप अगर ज़्यादा टाइम पूरा रखना चाहते हैं तो 5 या 6 दिन या 1 वीक के बाद भी खोल सकते हैं। मगर ये 2 या 3 दिन बाद भी तैयार होगा, क्योंकि ऑलरेडी mushroom जो है बॉयल करने की वजह से भी तैयार हो ही चुके होते हैं। देखिए मैंने इनको रखा है क्लीन रैप ऊपर, और अब अच्छे से हम इसको रखेंगे किसी डार्क प्लेस में और आपका मशरुम का अचार जो है वो तैयार है। और आफ्टर फ्यू डेज जब आप ये खोलेंगे तो आप देखेंगे कि ये कितना ज़्यादा टेस्टी है।